बड़ी खबर आपको बताते हैं, जयपुर से बड़ी खबर इस वक्त क्या रही है। प्रॉपर्टी कारोबारी को गोली मारकर कार लूटने का यह पूरा प्रकरण है। वहीं देखिए, तीन युवक कारोबारी के चैम्बर में घुस गए और वहां बैठे तीन युवकों को और कारोबारी को पहले बंधक बनाया गया। पहले गन दिखाकर रुपए मांगे गए और नहीं देने पर कारोबारी को पेट्रोल पंप पर लगे एटीएम बूथ पर ले गए और वहां कारोबारी ने पैसे निकालकर बदमाशों को दिए और बाद में बदमाशों ने सभी के मोबाइल फोन तोड़ डाले और कारोबारी गणेश जाट पर फायरिंग कर दी। फायरिंग के बाद गणेश की वरना कार लेकर मौके से फरार हो गए। फिलहाल पुलिस बदमाशों की तलाश कर रही है। मालपुरा गेट थाने में पूरी घटना हुई है। विधायक अशोक लाहोटी ने घटना की जानकारी ली है। और वही देखिए, प्रॉपर्टी कारोबारी को गोलियां मारकर लूट का ये पूरा प्रकरण है। मालपुरा गेट थाना इलाके में पूरी घटना हुई है। कड़ी नाकाबंदी के चलते बदमाश गाड़ी छोड़कर फरार हो चुके हैं। सांगानेर के सुमेर नगर में लावारिस हालत में कारोबारी की कार भी मिली है। और इसी खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ सहयोगी सत्यनारायण शर्मा न्यूज रूम से लाइव जुड़ चुके हैं। सत्यनारायण, इस पूरी घटना के बारे में पूरे विस्तार से जानकारी पहले आपसे चाहेंगे।
आयुषी देखिए, करीबन तीन बजे आज तीन बदमाश इस व्यापारी के चैम्बर में घुसते हैं। घुसने के बाद में सबसे पहले वहां बैठे तीन युवक, अन्य जो युवक थे उनको साथ जो व्यापारी गणेश जाट है उनको बंधक बनाया जाता है। बंधक बनाने के बाद करीबन तीन घंटे तक यानी कि छः बजे तक उस व्यापारी को लगातार टॉर्चर करते रहे, उससे जमकर मारपीट करते रहे और उससे एक करोड़ रुपए की फिरौती मांगी। लेकिन व्यापारी के पास पैसे नहीं थे। ऐसे में व्यापारी अपने साथी जो कि पेट्रोल में काम करता है वहाँ पर जाने की बात कही। बदमाशों ने गणेश जाट को अपने साथ लिया और पेट्रोल पहुंचे, जहां पर करीबन 20 से तीस हजार रुपए की नकदी बदमाशों को दिलाई। उसके बाद बदमाश वापस से व्यापारी को उसके चैम्बर में ले आते हैं, वहां पर फिर से मारपीट करते हैं। उसके बाद में तीन राउंड फायर यानी कि तीन उसके पाँव में गोलियां मारते हैं और मौके से व्यापारी की वरना कार लेकर फरार हो जाते हैं। हालांकि थोड़ी देर पहले जो अपडेट आई है, थोड़ी देर पहले कि मानसरोवर इलाके में व्यापारी की लूटी हुई वरना कार पुलिस ने बरामद कर ली है, लेकिन बदमाश अभी भी फरार है। फिलहाल पूरे जयपुर शहर में ए श्रेणी की कड़ी नाकाबंदी करवाई गई है। कोशिश की जा रही है जो बदमाश है उन्हें गिरफ्तार किया जाता है कि चूंकि जो पीड़ित गणेश है उसने बयान दिए हैं कि जो बदमाश आए थे उन्होंने पहली बार देखा था, यानी कि वो अज्ञात थे और वो लूट या डकैती के मंशा से आए थे। लेकिन फिलहाल पूरे जयपुर शहर के अंदर ए श्रेणी कड़ी नाकाबंदी करवाई गई है और कोशिश की जा रही है बदमाशों को पकड़ने की। आयुषी
और सत्यनारायण, जैसे कि अभी आपने बताया कि तीन बद, तीन जो युवक है पहले से वहां पर बैठे हुए थे, उनसे कोई जानकारी मिल पाई है कितने बदमाश थे वहां पर और उनको क्या कोई चोट पहुंचाई गई है?
देखिए, सभी के साथ मारपीट हुई है और किसी से संपर्क ना कर सके, इसलिए करीबन पांच जो मोबाइल थे उन पीड़ितों के, उन चारों पांचों मोबाइलों को बदमाशों ने तोड़ दिया था। तोड़ने के बाद में उनके साथ जमकर मारपीट की गई, उनके शरीर पर घाव भी लगे हैं, लेकिन सबसे बड़ा घाव गणेश जाट को लगा। उसके तीन गोलियां बदमाशों ने मारी है और मौके से फरार हो गए। हालांकि इस पूरी घटना के बाद में जो स्थानीय लोग थे उनमें काफ़ी आक्रोश है। स्थानीय विधायक AshokLahoty खुद वहाँ पहुंचे, पुलिस अधिकारी को दिशा दे दी कि जो बदमाश हैं उनको जल्द गिरफ्तार किया जाए। राहत की बात यह है कि जो गणेश है जिसको गोली मारी गई है उसकी जान खतरे के बाहर बताई गई है। और एक और अपडेट है कि जो गणेश जाट की लूटी हुई वरना कार थी वो पुलिस ने मानसरोवर इलाके से बरामद कर ली है। फिलहाल पूरे जयपुर शहर के अंदर ए श्रेणी की नाकाबंदी करवाई गई है, यानी कि सशस्त्र नाकाबंदी करवाई गई है और कोशिश की जा रही है बदमाशों को पकड़ने की, जिससे कि जो पीड़ित है उसको न्याय मिल सके, गुनाहगार जेल के अंदर जा सके। आयुषी
सत्यनारायण, जानकारी चाहेंगे कि एग्जैक्ट किस वक्त की पूरी घटना है और अभी क्या कुछ प्रशासनिक कार्रवाई की जा रही है, क्या कुछ अपडेट चल रहा है प्रशासनिक कार्रवाई पर?
देखिए, आज अपराह्न तीन बजे तीनों बदमाश उस चैम्बर में घुसे थे और करीबन छह बजे तक यानी कि तीन घंटे तक बर्बरतापूर्ण व्यापारी और जो तीन युवक थे उनके साथ जमकर मारपीट करते रहे। साढ़े छः बजे व्यापारी को साथ लेकर पेट्रोल पर आते हैं और सात बजे वापस चैम्बर में पहुंचते हैं। वहां पर उस व्यापारी को गोली मारी जाती है और सात बजे बाद जो बदमाश थे मौके से फरार हो जाते हैं। लेकिन महज सात से अभी दस बज गए, तीन घंटे के अंदर ही पुलिस ने व्यापारी की लूटी हुई कार बरामद कर ली। राहत की बात यह कि जो व्यापारी जिसको गोली मारी गई है उसकी जान खतरे के बाहर है। शहर में कड़ी नाकाबंदी करवाई गई है और पुलिस अधिकारी साफ करने के बदमाश बच नहीं पाएंगे, जल्दी पुलिस ने गिरफ्तार कर लेगी। आयुषी।
और बिल्कुल सत्यनारायण, देखिए लगातार अपडेट पूरे मामले पर आपसे लेते रहेंगे। फिलहाल आपका शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी हमारे साथ साझा करने के लिए।